नमस्कार, firstpost में आपका स्वागत है। मैं हूं संजय सिंह। हमारे साथ हैं Vijay Goel, MOS parliamentary affairs. बड़ी अहम भूमिका है संसद चलाने की जो जिम्मेवारी है, और वो भी संसद में राज्यसभा जहां bjp की संख्या बल कम है, वहां संसद को चलाने की अहम जिम्मेवारी है और पंद्रह दिन से संसद चल नहीं रहा है। तो इसलिए हम आप पहुंचे हैं विजय गोयल जी से पूछने, आखिर क्या वजह है, पंद्रह दिन गुजर गए गोयल साहब, संसद नहीं चल रहा है।
देखिए, सरकार चाहती है कि संसद चले, चर्चा हो। पहले दिन से ही जिस समय विपक्षी दल ने दिया था बैंकिंग इरेगुलरिटीज, बैंकिंग घोटाला के ऊपर, उसी में सरकार तैयार थी कि भी हम चर्चा के लिए तैयार हैं। चेयरमैन ने 176 के अंदर राज्यसभा के अंदर रूलिंग दी, lok sabha में 193 के अंदर रूलिंग दी। उसके बाद अगर विपक्ष हंगामा करे और चर्चा ना करना चाहे तो इसका मतलब यही निकलता है कि विपक्ष को कहने को कुछ नहीं है। इस सरकार के बारे में एक बात स्पष्ट कर देना चाहता हूं, कोई विषय हो हम सब पर चर्चा करने के लिए तैयार हैं।
मैं मैंने मान लिया गोयल साहब, आपको उनको कहने को कुछ नहीं था, आपको बहुत कुछ कहने को था।
जी,
आपको बहुत कुछ कहने को था तो आप उनको मना लेते, आप चर्चा करवा देते।
तब से लेकर अब तक मनाने का काम हो रहा है। अभी मैं सबके घरों के अंदर गया हूं इसी बात के लिए। जब मैं घर में जाता हूं, गुलाम नबी आजाद जी से मैं मिला, मैत्री जी से मैं मिला जो ए I D M के, के हैं, चौधरी साहब जो tdp के हैं उनसे मैंने बात की, बाकियों से सबसे सदनों के अंदर बात होती रहती है, औरों से भी हम बात करने के लिए तरह सरकार लगातार ये कोशिश कर रही है कि सदन चले चले चले, क्योंकि हमारी ये जिम्मेदारी है।
किसके घर गए आप? आप, आप, आपने, आपने जो पहल की वो दो हफ्ते गुजर जाने के बाद पहल की।
ना ना, ये आप गलत कह रहे हैं।
मैं
ये पहल तो मैंने घर जाने की की है। संसद के अंदर तो रोज ही बात होती है। रोज राज्यसभा में सदन चलने से पहले एक मीटिंग होती है, उस मीटिंग के अंदर आपस में हम बात करते हैं, सब लोग कहते हैं सदन चलना चाहिए, फिर नीचे आके वेल में आ जाएंगे, प्ले कार्ड दिखाएंगे, शोर मचाएंगे, हंगामा करेंगे और सरकार को कहेंगे सदन चला के दिखाओ।
लेकिन इसमें देखिए, सदन चलाना एक सरकार की जिम्मेवारी होती है। आप विपक्ष में भी रहे हैं, आप सत्ता में भी रहे हैं, और राज्यसभा और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस सरकार में, क्योंकि वहां आपकी संख्या नहीं है। आप उनको मना लेते, पीएनबी वाले पे आपको अगर ज्यादा कुछ कहना था तो उस पे आप कह, कह पाते।
देखिए, अब क्या है कि
और भी जो चीजें हैं, बहुत सारी चीजें हैं, मतलब बिल पे तो हम बाद में आएंगे, पहले ही चर्चा पे।
अभी अभी 2019 का lok sabha का चुनाव आ गया है, पार्टियां बहुत हैं, हर पार्टी के अपने अपने एजेंडे हैं। तो अब आप समझिए कि जो चुनाव है वो संसद में प्रवेश कर गया है जी, तो उस हिसाब से लोग अपनी अपनी पोजीशंस को ले रहे हैं। वो ये नहीं देख रहे हैं कि जनता ने हमको चुनकर भेजा है तो हमारा एक दायित्व है, चाहे हम विपक्ष से चुने गए हों और चाहे हम सरकार से चुने गए हों। अब ये बात कहावत पुरानी हो गई है कि ये जिम्मेदारी सरकार की है। मैं कहता हूं ये जिम्मेदारी हर उस सांसद की है जो चुनकर आया है,
बहुत अच्छी बात कही आपने। संसद मतलब चुनाव में प्रवेश कर गया है, नेशन का मूड भी मतलब समय से पहले चुनाव संसद में और समय से पहले कर गया है।
चुनाव संसद में प्रवेश कर गया है। जी जी जी
नॉर्मली अभी एक साल है, ये तो bjp के लिए भी उतनी ही लाजमी ये बात है।
नहीं, बात
और आप लोग bjp तो हर समय वैसे भी मतलब चुनाव और जोश और उसके मूड में होती है, तो आप क्यों नहीं ऐसा करते कि मतलब उनको मना लेते और उसमें बड़ा कुछ अच्छा सा।
देखो, bjp पिछली बार पिछली बार यही हुआ और मनाया और मान भी गए और 96 परसेंट काम भी हो गया। किंतु इस बार कुछ पोजीशंस ऐसी ली हुई हैं कि जब हम ये बार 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 ये कह रहे हैं कि भाई हम संसद में हर विषय पे चर्चा के लिए तैयार हैं, अगर जाम इस इस बात पे हो कि भाई सरकार तो चर्चा नहीं करना चाह रही, सरकार चर्चा से भाग रही है, यहाँ उल्टा हो रहा है, यहाँ विपक्ष चर्चा से भाग रहा है।
तो संसद में जब आप बैठ के उनसे बात करते हैं, चाय पे बात करते हैं, उनके कमरे में जाते हैं, थोड़ा दर्शकों को बताइए firstpost के कि आखिर किस तरह से उनको आप निगोशिएट कर रहे हैं, किस तरह से परसुएड कर रहे हैं।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह होती है कि संसद के अंदर विभिन्न नियमों के अंतर्गत जो है बहस होती है जी, और वो बहस किस नियम के अंतर्गत होगी वो चेयरमैन तय करता है, और जब वो चेयरमैन तय करता है तो opposition को अगर संसद को नहीं चलने देना है तो वो कहेगी नहीं हम इस रूल के नहीं, हम इस रूल के तहत बहस करेंगे।
वो तो वो टेक्निक
तो ऐसे एक तो ये कारण हो जाते हैं। दूसरे कारण ये है कि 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 मीडिया के अंदर मैसेज जाने के लिए कि भाई ताकि उनकी बात जाए, उनको लगता है वेल में आके और अगर वो पोस्टर दिखाएंगे या नारे लगाएंगे तो शायद मीडिया में जल्दी बात पहुंचेगी, क्योंकि उनके पास आर्गुमेंट्स और बहस के लिए कोई मुद्दे नहीं है।
विजय जी, वो टेक्निकल बात मैं ये पूछ रहा पूछ रहा हूं, मैं मैं ये जानना चाह रहा था कि जैसे आप कहे कि संसद में बात होती है तो आप गुलाम नबी साहब के पास चाय पे गए, या आपने गुलाम नबी आज़ाद साहब को अपने पास चाय पे बुलाया, या कहीं उनके पास खाने में गए, या ऊपर कैंटीन में गए, या सेंट्रल हॉल में उनके साथ बैठे।
जी जी।
मैं ये जानना चाह रहा हूं कि उनको परसुएड करने के लिए आपने क्या किया या आपकी पार्टी के अन्य लोगों ने क्या किया।
देखिए पर्स देखिए हमारे पार्टी और हमारा परसुएशन के अंदर यही होता है कि भाई गवर्नमेंट के पास बड़े इंपॉर्टेंट बिल्स हैं, कोई मोटर व्हीकल बिल है, कोई प्रिवेंशन ऑफ करप्शन बिल है, इन बिलों को पास होना जरूरी है। तो ऐसे कई बार उनको समझ आता है, कई बार नहीं समझ आता। जैसे अब ग्रेचुटी वाला बिल था वो पारित कर दिया गया और उसमें देखा होगा आपने हंगामा भी नहीं हुआ। इसी तरीके से जब अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस था उस उसमें महिलाओं के बारे में बात करनी थी तो हो गया।
सर, ट्रिपल तलाक का बिल राज्यसभा में लंबित है, जो आपके सरकार के लिए काफी इंपॉर्टेंट था और लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो लोग उसमें अफेक्टेड हैं। काफी पुश किया सरकार ने, इस बार उसकी कोई चर्चा हम नहीं सुन रहे हैं।
देखिए चर्चा तो तब होगी जब सदन चलेगा। अगर सदन नहीं चलेगा तो एक क्या, मेरे पास तो दस बिल लंबित है। आज ही मैंने पूरा लिस्ट ऑफ बिजनेस पढ़ा है।
आप आप उसको इशू बना करके opposition के पास गए, उसको इशू बना करके क्या आप किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे गए कि हमें ये congress पीछे धकेल रही है, या आप जब उन तमाम नेताओं के पास गए तो आपने ट्रिपल तलाक की अहमियत इस बार समझाई?
उसको इशू तो पीछे जी। नहीं नहीं, खाली मेरे ट्रिपल तलाक की तो अहमियत पिछली बारी नजर आ गई थी और मैं समझता हूं उसके ऊपर काफी चर्चा हुई थी कि ट्रिपल तलाक को पास होना चाहिए और congress ने उसका समर्थन lok sabha में भी कर दिया था, राज्यसभा में आके उसको रो, रोका।
पहले की बात मैं नहीं कह रहा हूं। यहाँ ठीक, मैं वही कह रहा हूं कि लम
तो मैं समझता हूं कि एक ही नहीं, हमारे तो कई बिल हैं जिसके बारे में बात हो रही है कि इसको पाने, अब प्रिवेंशन ऑफ करप्शन वाला जो बिल है बड़ा महत्वपूर्ण है, तो मैं समझता हूं कि अभी हम लगे हैं कि भाई इसको पास करो और दूसरे और जो दूसरे बिल हैं, मोटर व्हीकल हैं, और वो भी समझते हैं बिल के लिए, पर कई बार पॉलिटिकल कंपल्शन ऐसी होती है जो संसद के ऊपर हावी हो जाती है पार्टियों के लिए,
विजय जी, हम मान लें वर्किंग डे अब बचे पाँच छः, मुश्किल से बीच में छुट्टियां आएंगी, एक दो और निकाल दीजिए।
मुश्किल से।
इस बिल में, इस बार के संसद के सत्र में ट्रिपल तलाक बिल नहीं आ पाएगा, ऐसा हम प्रैक्टिकली मान लें।
तो नहीं, आप प्रैक्टिकली मान लें, पर मैं समझता हूं कि अगले पाँच छः दिन में भी अगर सहमति बनती है और विपक्ष सदन को चलने देता है तो मैं समझता हूं कि कोई भी बिल जो इम्पोर्टेंट है वो पास हो सकते हैं।
नहीं तो एक राउंड, एक राउंड, एक राउंड वो जाने से नहीं होगा, उसके लिए प्रयास वो नहीं, मतलब लग रहा है कि जैसे इस बार
इसलिए हम अपने लिस्ट ऑफ बिजनेस में रखते हैं जी। देखिए, एक एक प्रयास हमारा है, दूसरा प्रयास जनता का होता है। एक जनता का दबाव सब पार्टियों में होता है और जनता ये देखती है कि अभी एक अच्छी खासी सरकार जो काम कर रही है, डेवलपमेंट कर रही है, वो जनता के हितों को बिल को लेके आ रही है, किंतु विपक्ष उनको पास नहीं होने दे रहा या विपक्ष हंगामा करके सदन को चलने नहीं दे रहा, तो एक जनता का दबाव भी सभी पार्टियों के ऊपर होता है।
हम, हम वो ठीक बात है। दूसरी चीज, अब हम दूसरे मुद्दे पे आते हैं। संसद राज्यसभा में आपकी संख्या काफी कम रही, ठीक है, जिसमें आप टिरनी ऑफ माइनॉरिटी वो वहां पे या टिरनी ऑफ मेजॉरिटी आप वहां पे कहते थे। अब आपकी संख्या बढ़ रही है। अभी जो चुनाव जो आज चल रहे हैं इसके नतीजे जो आएंगे इसमें आपकी संख्या बढ़ी हुई है। अब आप, अब आपकी संख्या क्या हो जाएगी?
अब मैं मैं समझता हूं कि अगर अभी अट्ठावन थे तो अड़सठ हो जाएगी, दस की संख्या और बढ़ जाएगी।
दस की संख्या आपकी कम से कम अभी बढ़ेगी। इस संख्या पे, अड़सठ की संख्या पे आपको ज्यादा सुचारू हो जाएगा राज्यसभा, बिल पास करवाना ज्यादा सुलभ हो जाएगा।
पहले से पहले से आप कह सकते हैं, अभी हमारी मेजोरिटी तो नहीं आएगी।
तो अगली बार ट्रिपल तलाक का बिल जैसे अहम बिल आएंगे तो उस पर आप ज्यादा विगरसली पुश कर पाएंगे।
देखिए, ट्रिपल तलाक का बिल तो पास हो ही जाएगा, पर ट्रिपल तलाक का मैसेज तो चला ही गया है जी। उसमें दो मैसेज तो चले गए ना। एक, हम हर वर्ग की महिलाओं के प्रति चिंतित हैं। दो, मुस्लिम महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा था जो इतने सालों तक, उसको यही सरकार ध्यान में कर रही है। तीन, उनके पतियों को भी मैसेज चला गया है कि भाई बिल पास होने वाला है, इसलिए सावधान रहो और अच्छा व्यवहार करो। तो उस उससे आधे से ज्यादा फायदा तो हो गया। अब उसको लॉ बनने के लिए जो कानून पास होना है, मैं समझता हूं कि यह भी देर सबेर पास हो जाएगा।
bjp के लिए एक बॉयंसी की चीज होगी। आफ्टर ऑल राज्यसभा की अब अभी भी हाईएस्ट नंबर है, बट अब हाईएस्ट का फासला congress के साथ वो फासला काफी बढ़ जाएगा। ये जो मूड है, देखिए असल lok sabha जो मूड चुनाव का एंटर करता है वो lok sabha में करता है, राज्यसभा में भी करता है। आने वाले महीने इसके बाद, मतलब अब तो ये सत्र खत्म ही हो चला, वर्चुअल वॉश आउट इसको मान लें, इसके बाद वाले सत्र में तो और भी हंगामा होगा, क्योंकि अब मतलब चुनाव अगर संसद में एंटर कर गया है तो फिर से वो बिल लंबित हो जाएंगे।
नहीं, मैंने आपको बताया तो ऐसे तो 2015 में भी एक सेशन पूरा वॉश आउट हो गया था, नंबर एक बात। और दूसरी बात यह है, ये भी देखना पड़ेगा विपक्ष को कि कि पब्लिक को भी जवाब देना होता है। अब सांसदों की सुविधाएं बढ़ रही हैं और आप कामकाज नहीं करेंगे तो जाहिर तौर के ऊपर ये तो अच्छा नहीं लगता, हमें भी नहीं अच्छा लगता है। तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि सभी सांसदों को अपनी जिम्मेदारी समझनी पड़ेगी। और जो संसद चर्चा के लिए बनी है उसमें तो चर्चा नहीं हो रही, चैनल्स पे, टीवी डिस्कशंस पे, बाहर वो सब चर्चा हो रही है। तो जहां तक सब्जेक्ट का मामला है, सब्जेक्ट तो बाहर चला गया, पर जहां तक जो बिल पास होने हैं, जो हाँ कम से कम विजय गोयल तो आज तक कभी वेल में नहीं गया।
ये प्रक्रिया जब आप विपक्ष में थे तब आप भी ऐसे ही प्रक्रिया किया करते
विजय गोयल की चौथी टर्म है, पहले तो ये मैं बता दूं। दूसरी बात, अगर कभी आप, आप, आप जब हम opposition थे उसकी बात कर रहे हैं तो समझिए हमें तो opposition में जाने में मजबूरता भी होना पड़ता था। जब सरकार चर्चा से भाग रही होती है, चर्चा नहीं कराना चाहती। यहां उल्टा हो गया है, यहां सरकार कहती है चर्चा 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 करो, opposition के पास कुछ मुद्दा ही नहीं है।
आपने भी कुछ सेशन वॉश आउट करवाए हैं। बहरहाल अब हम एक दूसरे इशू पे आते हैं।
जी जी
आप विजय गोयल साहब, आप एमपी सांसद जो हैं इस समय में राजस्थान से हैं, लेकिन आपका दिल दिल्ली में ही बसता है।
जी।
आपकी कर्मभूमि है, जन्मभूमि है, काम कार्य क्षेत्र है। हाईकोर्ट ने जो 18 सदस्य, 20 सदस्य जो आम आदमी पार्टी के थे, जो डिस्क्वालीफाई हो गए थे, उनका डिस्क्वालिफिकेशन अभी रेस्टोर कर दिया है और कहा है कि इलेक्शन कमीशन फिर से वो करेगा। ये एज ए पार्टी bjp जो बड़े आशान्वित होकर के एक मिनी जनरल इलेक्शन दिल्ली के अंदर देख रही थी, वो इस जजमेंट को कैसे लेती है?
नहीं, मैं तो जजमेंट को ऐसे लेता हूं कि भाई जितनी जल्दी ये ये लोग से छुटकारा मिलता उतना ज़्यादा अच्छा, डिस्क्वालीफाई हो जाते। तो अभी इनके डिस्क्वालीफाई होने में थोड़ी सी रुकावट आ गई है। कानून तो कानून है, तो कानून तो गल, गलत तरीके से बने थे, इसमें तो किसी ने ये नहीं कहा कि ये सही तरीके से बने थे, इसमें सिर्फ यही कहा इलेक्शन कमीशन क्या करेगा। और क्यों क्यों हो जाने चाहिए थे डिस्क्वालीफाई ज़्यादा, इसलिए नहीं कि ये टेक्निकली मैं बात कर रहा हूँ, इसलिए बात कर रहा हूँ कि लोग क्या कहते हैं, केजरीवाल ने क्या किया, दिल्ली को बर्बाद किया। तो भाई दिल्ली को बर्बाद से बचाना है तो ये सरकार जितनी जल्दी जाएगी उतनी ज़्यादा अच्छा है।
वो तो समय से ही जाएगी, उससे जल्दी तो उसके बाद भी नहीं जा सकती थी, क्योंकि उनके उसके उसके
नहीं नहीं, ये डिस्क्वालीफाई होंगे सारे लोग जिन्होंने गलत तरीके से वो सब किया है।
उसके बाद उसके बाद भी नहीं जाते, क्योंकि संख्या उनकी इतनी प्रचंड है, तो जब जाना होगा तो समय से ही जाएगी।
तो उस हाँ जी।
लेकिन ये जो है, मतलब मैं बार बार कह रहा हूं कि ये जो bjp अभी एक आशा की नजर से देख रही थी, ये चुनाव किसी तरह का रेफरेंडम हो जाएगा दिल्ली में, वो आशा तो अब धूमिल हो गई इस समय में।
नहीं नहीं, पर आप आप एक बात देखिए, आप स्वयं कह रहे हैं कि इनके जाने से भी उनकी मेजोरिटी खत्म नहीं होने वाली थी, तो हमारी ऐसी आशा तो नहीं थी, पर ऐसी आशा जरूर थी कि दिल्ली के अंदर जो मैसेज है वो मैसेजिंग हो जाए कि भाई आज आम आदमी पार्टी की स्थिति क्या है। आप देखिए, एक बार दिल्ली में चुनाव जीतने के बाद कोई गोवा हो, कोई पंजाब हो, कोई बाई इलेक्शन हो, कोई एमसीडी के तीन उसके चुनाव हो, आज तक एक भी तो चुनाव नहीं जीते, तो इसलिए मैसेजिंग तो बड़ी क्लियर है।
अच्छा, आप ये बताइए, दिल्ली की राजनीति में विजय गोयल की अभी क्या दखल है?
देखिए, मेरी दखल इतनी है जैसे आपकी है, आप दिल्ली के नागरिक हैं, मैं दिल्ली के नागरिक हूँ, मैं एक सक्रिय नागरिक हूँ, पार्टी ने मुझे दिल्ली में भी जिम्मेदारियां दे रखी हैं। तो विजय गोयल जहां जिस चीज़ को गलत देखता है, जहां अन्याय देखता है, उसका विरोध करता है। अभी आप देखिए, शनिवार को मेरी जनता की अदालत लग रही है, तो पूरी दिल्ली को पता है कि भाई दिल्ली में कोई किसी को समस्या हो तो वो अदालत में आएगा और हम उसकी मदद करने की कोशिश करेंगे।
आप आपकी
मैं दिल्ली से प्यार करता हूँ, दिल्ली के हेरिटेज से प्यार करता हूँ, दिल्ली के लिए काम करता हूँ, दिल्ली की समस्याओं से लड़ता हूँ।
आप आपका इतना प्यार जो है आपकी पार्टी में ही थोड़ा सा कुछ लोगों को असहज कर देता है, ऐसा है क्या?
नहीं नहीं, मुझे मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मेरे को तो वर्किंग फील्ड चाहिए, वो कहीं पर भी मिले, और किसी के पास नहीं है या पार्टी के पास भी नहीं है मेरे लिए वर्किंग फील्ड, तो मेरे पास अपने बहुत प्रोजेक्ट हैं जो चलते हैं। आप जानते हैं कि मैं बहुत सारे हेरिटेज प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करता हूँ, वो मेरा पहला प्यार है।
हम्म, तो मतलब दिल्ली में बहरहाल आपकी सक्रियता का वो एक इंतजार होगा।
जी जी जी।
और आपकी दिल्ली प्रदेश भाजपा के साथ खबरें आती हैं कि आपकी और प्रदेश अध्यक्ष की कोई नाराजगी हो जाती है।
जी, पहली बात तो एक बात समझ लीजिए, विजय गोयल की सबसे बनती है जी। आज कोई भी किसी की विजय गोयल से ना बनती हो तो मुझे उसका मालूम नहीं है, पर विजय गोयल की सबसे बनती है। इसलिए आपने देखा होगा पार्टी ने विजय गोयल को सब कुछ दिया है, तीन बार lok sabha का मेंबर बना दिया, एक बार राज्यसभा का मेंबर बना दिया, दो बार ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी बना दिया, प्रदेश का अध्यक्ष बना दिया, दो बार सरकार आई, दोनों बार मंत्री बना दिया। तो मेरी तो सबसे बनती है जी।
parliament
मुझे तो अब यह देखना है, मुझे पार्टी के लिए ज्यादा से ज्यादा काम करना है जी।
तो पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर यही सोच के साथ बनाए कि आपकी सबसे बनती है तो आप बना के रखें।
हाँ, मेरी सबसे बनती है, प्लस राज्यसभा के अंदर ज़्यादा इस बात की आवश्यकता है कि तालमेल के साथ काम हो, सब कुछ हो। तो मैं ये समझता हूँ कि पार्टी मुझे जो जिम्मेदारी देती है मैं निभाता हूँ। इसलिए आज 40 साल मुझे राजनीति हो गई, दिल्ली दिल्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन के प्रेसिडेंट से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ, मेरे लिए बहुत है।
तो आज की चर्चा हम यहीं समाप्त करते हैं और विजय गोयल से फिर जब अगला सत्र होता है उस समय किस तरह के आसार होते हैं ये आशान्वित है, पता नहीं, मुझे आसार इसके लगते नहीं। Thank you Vijay Goel साहब, thank you.
Thank you, बहुत अच्छा।